पाठ सोलह, पत्र लेखन LETTER WRITING. पत्र लिखना भी एक कला है। पत्र लिखते समय निम्नलिखित बातों का ध्यान रखना चाहिए। एक, लिखावट सुंदर होनी चाहिए। दो, वाक्य छोटे तथा स्पष्ट होने चाहिए। तीन बार बार एक ही बात को दोहराना नहीं चाहिए। चार, पत्र के अनुसार उपयुक्त संबोधन एवं अभिवादन का प्रयोग अवश्य करना चाहिए। नीचे कुछ पत्रों के उदाहरण दिए जा रहे हैं, उन्हें ध्यान से पढ़ो तथा ऐसे ही और पत्र भी लिखने का अभ्यास करो। एक, प्रधानाचार्य को चार दिन के अवकाश के लिए प्रार्थना पत्र। सेवा में प्रधानाचार्य, शांति विद्या निकेतन, इंदिरा नगर, लखनऊ। महोदया, सविनय निवेदन है कि मेरे बड़े भाई का शुभ विवाह दिनांक 25 चार 2013 को होना निश्चित हुआ है। मुझे अपने भाई की शादी में जाना है, अतः आप दिनांक 23 चार 2013 से 26 चार 2013 तक का अवकाश प्रदान करने की कृपा करें। आपका आज्ञाकारी शिष्य अनुभव गुप्ता, कक्षा दो अ, दिनांक 21 चार 2013। दो, फीस माफी के लिए प्रार्थना पत्र। सेवा में प्रधानाध्यापक, आदर्श विद्यालय, लखनऊ। महोदय, सविनय निवेदन है कि मेरे पिताजी की मासिक आय मात्र तीन हजार रुपये है, जिससे परिवार के पाँच सदस्यों का खर्च कठिनाई से चल पाता है। अतः आपसे प्रार्थना है कि आप मेरा शिक्षण शुल्क माफ कर दें ताकि मैं अपनी पढ़ाई जारी रख सकूँ। आपकी अति कृपा होगी। आपका आज्ञाकारी शिष्य अखिल सिंह, कक्षा दो प, दिनांक छब्बीस पाँच दो हजार तेरह।